हेलो दोस्तों, यह वीडियो म्यूचुअल फंड सीरीज का पार्ट टू है। यह वीडियो मुख्यतः महिलाओं के लिए और उन लोगों के लिए है जिन लोगों को म्यूचुअल फंड के बारे में जानना है, म्यूचुअल फंड जिनके लिए नया है, शेयर बाजार को वो डिटेल में समझना चाहते हैं और आगे चल के म्यूचुअल फंड में निवेश करना चाहते हैं। तो उन सभी को जानकारी देने के उद्देश्य से मैंने ये सीरीज चालू किया हुआ है। पिछले पार्ट में हमने बात किया था म्यूचुअल फंड का वेरी बेसिक कि भाई म्यूचुअल फंड होता क्या है। फिर हमने वहाँ पे एंड किया था जिसमें मैंने एक सवाल पूछा था और उसके लिए ये अब जरूरी हो गया है क्योंकि म्यूचुअल फंड में देखा जाए तो निवेश कहाँ होता है, शेयर बाजार में होता है। तो शेयर बाजार को भी ठीक से समझना जरूरी है। आधी अधूरी जानकारी जो है वो दिक्कत भरी हो सकती है। तो इसीलिए जो है ये पार्ट टू में हमारा कंसंट्रेशन रहेगा शेयर बाजार के ऊपर। तो आगे बढ़ते हैं। तो मैंने पिछले वीडियो को एंड किया था इस सवाल से कि क्या टूथपेस्ट, साबुन, तेल, आटा, बाइक, कार का प्राइस पहले की तुलना में बढ़ गया है। तो इसका जवाब ऑब्वियस है कि हाँ में ही होगा, क्योंकि हम देख रहे हैं हर चीज़ों का प्राइस तो बढ़ गया है और बढ़ेगा ही, इन्फ्लेशन है तो इन, उसके कारण जो है प्राइस तो बढ़ेगा ही। लेकिन आपने उसके साथ में एक चीज़ ये भी नोटिस किया है कि प्राइस तो बढ़ गया है, लेकिन कई सारे ब्रांड, जैसे कि अब टूथपेस्ट की बात करते हैं तो हमें मालूम है कि कोलगेट, साबुन की बात करते हैं तो एक कॉमन नाम हुआ करता था लक्स, राइट। वैसे ही जो है तेल आटा आजकल ब्रांडेड भी आ गए हैं, बाइक में होता है हीरो होंडा, कार में मारुति और उसके टाटा की कार। तो ऐसे कई सारे ब्रांड हैं, कई सारी कंपनियाँ हैं जो आज से 20 साल, 25 साल इवन और उसके पहले से जो है वो हैं और अभी भी चल रही हैं। तो आपने ऐसा देखा कि इतनी सारी जो कंपनियाँ मार्केट में हैं, तो ऐसी कोई कंपनी आपकी नज़र में है जो ऐसी बड़ी कंपनी हो, जो ऐसा कुछ अच्छा प्रोडक्ट बनाती हो, वो जो है वो एकदम से ख़त्म हो गई हो? टेक्नोलॉजी चेंज होता है तो वो कंपनी <clears throat> जो अप, <clears throat> अपने आप को जो है वो आ, उस टेक्नोलॉजिकल चेंज में ठीक से अडॉप्ट नहीं कर पाती, उनको दिक्कत होती है। बट अदरवाइज ये सब कंपनियाँ जो है आगे का सोचती हैं और उसके हिसाब से वो चेंज करती हैं। पर मैंने ये क्वेश्चन क्यों किया, क्यों ये सब बातें मैं बता रहा हूँ, उसको हम आगे देखेंगे। एक और छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं और उसके बाद में हम समझेंगे कि भाई ये शेयर बाजार जो है वो एक्चुअल में किस पर्पस के लिए है और उसमें होता क्या है। तो अब मान के चलो कोई है, है ना, कोई एक पर्सन है जिसने सोचा कि भाई उसको एक रेस्टोरेंट ओपन करना है, तो उसने जैसे तैसे अपना पैसा लगाया और पैसा लगाने के बाद में उसने रेस्टोरेंट खोल लिया, ठीक है।
अब रेस्टोरेंट खोलने के बाद में ये हुआ कि भाई उसका रेस्टोरेंट तो चल निकला, और चल ऐसे निकला कि उनके पास में कुछ ऐसी ऐसी रेसिपी थी जो कि और कहीं पे थी नहीं, तो अब लोग जो है वहाँ पे काफ़ी आने लगे, भीड़ होने लगी और धीरे-धीरे बाहर से भी लोग आने लगे। जब बाहर से भी लोग आने लगे तो उसको लगा कि यार एक रेस्टोरेंट में मेरी इतनी कमाई हो रही है, तो फिर अगर मैं और बहुत सारे रेस्टोरेंट खोल दूँ तो क्या होगा। तो जब वो बहुत सारे रेस्टोरेंट खोल दूँगा तो उसको समझ में आ गया कि उसको तो काफ़ी पैसा और काफ़ी प्रॉफिट होगा। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत ये हो गई कि भाई सब बहुत सारे रेस्टोरेंट खोलने के लिए उसको क्या चाहिए, उसको चाहिए पैसा। पहला रेस्टोरेंट तो अपना खोल लिया, उसका काम चल रहा है, लेकिन जैसे ही उसको लगा कि आगे बढ़ के उसको और भी सारे रेस्टोरेंट खोलना है, इसका मतलब ये है कि उसको चाहिए बहुत सारा पैसा। अब वो पैसा कहाँ से लेगा? तो उसके पास में कई सारे ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन ये है कि अपने परिवार में किसी को बोलेगा, अपने दोस्तों को बोलेगा कि भाई दे दो मेरे को, ऐसे इतने सारे रेस्टोरेंट खोलने हैं। बैंक में जाएगा कि बैंक को बोलेगा कि मुझे लोन दे दो क्योंकि मेरा ये तो रेस्टोरेंट काफ़ी अच्छा चल गया है, इसके बेस पे लोन दे दो और मैं बहुत जल्दी लोन को भी चुका दूँगा। वो भी एक कर सकता है। अब ऐसे ही करते करते अब उसको लगा कि ये भाई जितना उसको पैसे की रिक्वायरमेंट है ना, तो वो दोस्त ना तो फैमिली वाले, इवन बैंक भी मना कर रहा है। तो धीरे इसको अब आया कि और क्या ऑप्शन हो सकता है। फिर एक और ऑप्शन है कि भाई शेयर बाजार। अच्छा, शेयर बाजार से अपने रेस्टोरेंट के लिए वो पैसा निकाल सकता है क्या? तो यहाँ पे आंसर ये है कि अब अगर हम शेयर बाजार का मतलब समझें तो शेयर बाजार का शेयर बाजार में दो चीजें होती हैं। एक तो हम जो अधिकतर जो हम सब जानते हैं वो ट्रेडिंग वाले पार्ट को जानते हैं कि भाई ट्रेडिंग करते लोग जो है पैसा लगाते हैं, फायदा होता है, नुकसान होता है, ये तो इसको हम बेसिकली अगर हम प्राइमरी और सेकेंडरी बोलते हैं ना, प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट, तो जो अधिकतर लोग समझते हैं वो समझते हैं उसको सेकेंडरी मार्केट को, है ना, जिसमें लोग पैसा लगाते हैं, शेयर खरीदते हैं, प्रॉफिट होता है, नुकसान होता है। प्रॉफिट होता है तो सब अच्छा, नहीं है तो शेयर मार्केट बुरा, ऐसा समझते हैं। लेकिन एक मेन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को लोग भूल जाते हैं, वो है आईपीओ। आईपीओ तो सब सुने होंगे, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग जिसको बोलते हैं। अब ये इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग है क्या, ये हमें समझना पड़ेगा। इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग मतलब पहली बार जो है कोई कंपनी पब्लिक के पास में जा रही है, इसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। तो पब्लिक के पास में क्यों जा रही है? तो पब्लिक, अब आप ये खुद सोचो कि एक रेस्टोरेंट मान के चलो ये रेस्टोरेंट आपके शहर में है और आपको लग रहा है कि अरे इसका ब्रांच अगर जो है पूरे राज्य में हो जाए, पूरे देश में हो जाए, तो इसको तो बहुत कमाई हो जाएगी, बहुत फायदा हो जाएगा। फिर अगर अब आपको ये लगे कि भाई अगर ये जो है आपके आपके पास में भी ये ऑप्शन बनता है कि आप इस रेस्टोरेंट के ऑनर हो सकते हो। ऑनर मतलब एक पूरा ऑनर नहीं, जितना आप पैसा लगाओगे उतना परसेंट के आप ऑनर हो जाओगे। अगर आपको ये लगेगा और उसके बाद में आपको ये मालूम है कि ये अगर जैसे जैसे ग्रो करेगा तो मैं जितना पैसा लगाया हूँ उससे मेरे को तो कई गुना फायदा हो जाएगा, तो आप क्या करोगे? आप लोगों को लगेगा कि हाँ नहीं ठीक है, अच्छा है, इसमें पैसा निवेश करना चाहिए। तब उसके लिए क्या करेंगे, अब ये जो है ये कंपनी जो कंपनी है इसको क्या करेगा, स्टॉक मार्केट में आईपीओ के माध्यम से, मतलब पहली बार जो है वो स्टॉक मार्केट में आ रहा है। अब उसका मेन पर्पस क्या है कि उसको चाहिए पैसा, ताकि वो जो है बहुत सारे रेस्टोरेंट खोल सके, है ना। तो वो पैसा के लिए वो आ रहा है स्टॉक मार्केट में, मतलब शेयर बाजार में, ताकि वो बोले कि भाई मैं इतना सारा ये जो है ना मेरा ये कंपनी है, इसका जो है इतना सारा शेयर होता है, इसमें से इतना शेयर तो मैं रख रहा हूँ और उसके बाद में बाकी इतना शेयर जो होता है, मतलब ये कि कंपनी का जो टोटल जो वैल्यू हो जाता है ना, मान के चलो कंपनी जो है वो हो गई है 10 करोड़ की कंपनी है, है ना। तो अब वो 10 करोड़ के हिसाब से जो है सब कैलकुलेशन होता है, हम उसके डिटेल में अभी नहीं जाएंगे, वो थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, आगे देखेंगे। तो होगा क्या कि जो है इसमें ये सोचा जाएगा कि ठीक है भाई, आ, हम जो है आ, आ, इसको जो है मार्केट में जाते हैं और हमें जो है इतने करोड़ की और जरूरत है, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, अपनी कंपनी को एक वैल्यूएशन करूंगा और उसके बाद में मैं चला जाऊंगा कहाँ, मार्केट में, मतलब शेयर बाजार में, कि और बोलूंगा लोगों को कि भाई आप मेरा जो है ये शेयर जो है खरीदो। मतलब ये नहीं बोलेंगे, पूरा प्रोसेस है, मैं आपको एकदम सिंपल वे में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि भाई ये जो है अब मेरा ये कंपनी है, इसके इतने सारे शेयर्स जो है आप मैं मार्केट में ला रहा हूँ, तो जो जो खरीदना चाहते हैं आ जाए। तो लोग फिर वो आईपीओ के माध्यम से क्या करते हैं, उसमें पैसा लगा देते हैं। और उसके बाद में आईपीओ जो है कुछ समय बाद में जो है क्या हो जाता है, ये प्राइमरी मार्केट हो गया है ना, जहां आईपीओ तक है। तो आईपीओ में प्राइमरी मार्केट में क्या हुआ कि जितने भी लोग जो है उसमें पैसा लगाएं, वो पैसा किसके पास में चला गया, वो चला गया कंपनी के पास में, ठीक है ना। अब कंपनी के पास में उतना पैसा हो गया, अब कंपनी क्या करेगी, अब कंपनी को उतना मतलब नहीं है सेकेंडरी। अब उसके बाद में जो है ना कंपनी क्या करेगी, उनका पूरा फोकस होगा अपनी कंपनी को बढ़ाना, मतलब नए नए रेस्टोरेंट खोलना और आगे बढ़ाते रहना। अब साथ में जो है अब कुछ दिनों बाद में ये क्या हो जाएगा, शेयर बाजार में मतलब सेकेंडरी मार्केट में ये शेयर जो है लिस्ट हो जाएगा। ठीक है भाई, अब लिस्ट हो गया। अब इसमें होगा क्या, अब इसमें होगा ये कि अब यहां से मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहता हूं। अब अब शेयर बाजार में अब होगा क्या, अब यहाँ पे जब मैं शेयर बाजार बोल रहा हूं तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं सेकेंडरी मार्केट में, है ना। सेकेंडरी मार्केट मतलब प्राइमरी वाला काम तो खत्म हो गया, कंपनी आई, आईपीओ के माध्यम से उसने पैसा लिया, पैसा लेके बाद में जो है अपने काम में लग गई। अब आ गया, अब ये पूरे शेयर्स जो हैं वो कहाँ पे आ गए, शेयर बाजार में है उस कंपनी के। अब क्या होगा, अब उसमें कई सारी संभावनाएं हैं। संभावना ये है कि जैसे ही वो शेयर, मतलब उस कंपनी का शेयर शेयर बाजार में लिस्ट होता है, तो फिर दो चीजें होंगी। अब कई लोग सोचेंगे कि यार मैं जो है ना आईपीओ में तो पैसा नहीं लगा पाया, लेकिन ये तो आगे दस साल में जो है ना इसका तो बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, मैं पैसा आज लगा देता हूँ, दस साल में मेरे पैसे जो है ना वो चार गुना पाँच गुना हो जाएंगे, क्योंकि ये कंपनी तो बहुत अच्छा ग्रो करेगी। बट बात ये हो गई कि कंपनी उधर अलग से ग्रो कर रही है, तो शेयर बाजार में जो है शेयर का प्राइस क्यों बढ़ेगा? तो उसका ये है कि जो कंपनी ग्रो कर रही है, अल्टीमेटली आप तो उस कंपनी में शेयर होल्डर हो, मतलब आपका मालिकाना हक है उस कंपनी में। जब आपका मालिकाना हक है उस कंपनी में, मतलब वो कंपनी आगे बढ़ेगी तो उस, अब भाई हर साल प्रॉफिट होगा तो उस प्रॉफिट में दो चीजें हो सकती हैं। कंपनी क्या करेगी कि जो प्रॉफिट आया है उसको आपस में पहले जो जितने भी शेयर होल्डर हो चुके हैं वो आपस में बटेगा, जितना भी जिसका परसेंटेज शेयर है उसके हिसाब से बढ़ जाएगा। और क्या हो सकता है, वो बोले कि नहीं यार इस बार जो है हम पैसे को नहीं बांटते हैं, इतना पैसा है ना उस पैसे को हम फिर से जो है क्या करते हैं, हम नए नए रेस्टोरेंट खोलने में लगा देते हैं। ठीक है, तो ऐसा करते करते जो है पूरा देश में बाहर में सब जगह उसका प्रेजेंस होना चालू हो गया। तो लेकिन अब ये तो समझ में आ गया ना कि जैसे जैसे इतना सब बढ़ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है आ रहा है, वो प्रॉफिट किसका है? प्रॉफिट आपका है। जो लोग हैं जिनका जिनके पास में शेयर है उनका उनका ही प्रॉफिट है। तो अब होगा क्या, अब किसी को पैसे की जरूरत आ गई बीच में, तो वो बोलेगा यार अब मैं दस साल का तो सोचा था, लेकिन अब दस साल तक तो अब मैं नहीं रुक सकता हूँ भाई, मेरे को तो थोड़ा सा पहले पैसा चाहिए। तो क्या करेगा कि वो देखेगा कि नहीं जब मैंने तो इसमें निवेश किया था तो उसका प्राइस ये था, अब आगे चल के बढ़ तो जाएगा, लेकिन अब मेरे को पैसे की जरूरत है तो मैं इसको बेच देता हूँ। तो वो बेचेगा, तो दूसरा एक लाइन में लगा हुआ है जिसको लगेगा अरे नहीं ये तो बहुत अच्छा होने वाला है, तो वो क्या करेगा, उसको खरीद लेगा। तो एक बेचेगा दूसरा खरीदेगा। ऐसे ही जो है, मैं तो एक एक लोग की बात की, अब ऐसे सोचो हजारों लोग लाखों लोग जो है ना आपस में, जिसको लगता है कि यार मैं एक महीने के लिए करूंगा, एक महीने में जो है ना जितना आ गया ठीक है आ गया। कोई होगा वो बोलेगा कि नहीं मेरे को तो दस साल के लिए करना है, तो आज मैं खरीद लेता हूँ और दस साल बाद ही बेचूंगा, जब इसका प्राइस जो है ना दो गुना तीन गुना हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आज इसके पास में एक रेस्टोरेंट है, एक का दस होगा, दस का सौ होगा, और सौ का हो सकता है एक हजार रेस्टोरेंट हो जाए। तो तब जब एक हजार रेस्टोरेंट होगा तो कितना प्रॉफिट होगा, तो मेरा वैल्यू, मेरा शेयर का वैल्यू कितना ज्यादा हो जाएगा। तो ऐसा सोच के जो है वो खरीदेगा। तो इसी तरह से होता यह है कि लोग जो जो सोचते हैं ना कि भाई ये शेयर जो है आज मैं खरीद लेता हूँ, इसके आगे इतने साल में ये बढ़ जाएगा, उसके कारण वो खरीदने के लिए आता है। और जो खरीदा हुआ होता है उसको लगता है कि यार मैंने तो इतने में खरीदा था, अब इतना तो ऑलरेडी बढ़ गया है, तो और बढ़ सकता है, अच्छी बात है, और मेरा काम तो हो गया, मेरा पर्पस तो शुरू हो गया और उसी कंप्लीट हो गया। और साथ में उसको ये लग गया कि भाई मैं जो है अब इसमें मैं सोचा था कि ये जो है आगे चल के दो तीन गुना हो जाएगा, मतलब इस ये कंपनी इतना ऐसा एक्सपांड कर लेगी। फिर उसको समझ में आया कि अरे और ये दूसरी कंपनी भी है, दूसरी कंपनी में भी ऐसा लग रहा है, तो दूसरी कंपनी में उससे ज्यादा फायदा हो सकता है, तो मैं क्या करूँ, इस कंपनी का शेयर को बेच देता हूँ, मैं दूसरी कंपनी में लगा देता हूँ। तो ऐसे ही जो लोगों का जो सोच है ना कि एक शेयर में ऐसा है तो दूसरे में घुसते हैं, दूसरे में तो तीसरे में घुसते हैं, क्यों? क्योंकि हर किसी को प्रॉफिट चाहिए, हर किसी को, अधिकतर लोगों को शॉर्ट टर्म प्रॉफिट चाहिए। तो वो शॉर्ट टर्म प्रॉफिट के चक्कर में जो है वो फिर क्या करते हैं, एक शेयर से दूसरे में, दूसरे से शेयर में, तो इसी को फिर ट्रेडिंग हो जाती है। कई लोग जो है दिन भर का दिन भर का जो है व्यू लेके भी चलते हैं कि भाई दिन भर में जो है, तो अब ये अब दिन भर का व्यू में क्या हुआ, अगेन वही कि भाई लाखों करोड़ों लोग जो है आए हैं, किसी को खरीदना है, किसी को बेचना है। तो अब कई लोग हुए जो अब एक ही शेयर में सोचो कि अब कोई जो है वो खरीदना चाह रहा है, है ना, और कोई जो है वो बेचना चाह रहा है। तो अब इसी के चक्कर में कोई जो है, अब ठीक है भाई सवेरे जो खरीद खरीदने के लिए आए, अब पता चला कि दिन भर किसी कोई न्यूज आ गई उस कंपनी के बारे में, तो दिन भर खरीदने वाले लगे पड़े हैं, है ना। अब जब दिन भर खरीदने वाले लगे हैं तो कई लोग सोचते हैं कि यार मैं इतना समय के लिए क्यों रखूं, तो मैं काम करता हूँ, दिन भर तो खरीद रहे हैं लोग और बेचने वाले कम हैं, इसका मतलब यह है कि खरीदने वाला थोड़ा सा ज्यादा प्राइस दे देगा। ऐसा करते करते तो सवेरे मैं खरीदूंगा, शाम तक तो उसका प्राइस ज्यादा हो जाएगा, तो सवेरे खरीदता हूँ शाम को बेचता हूँ। ये हो गया आपका इंट्राडे ट्रेडिंग। तो इसको जो है अब ये जो इंट्राडे ट्रेडिंग हो गया, बट उसके पहले एक चीज और जानेंगे। अब चूंकि हम शेयर बाजार के बारे में बात कर ही रहे हैं तो अब हम ये देख लेंगे कि भाई शेयर बाजार में जैसे होना तो लॉन्ग टर्म व्यू होना चाहिए कि भाई आज से इतने साल बाद में जो है एक कंपनी का ऐसा ऐसा हो जाएगा तो हम करेंगे। लेकिन अब मैंने बताया ना कि लोग जो है वो देखते रहते हैं कि नहीं हमको तो शॉर्ट टर्म प्रॉफिट, तो उसके चक्कर में आ जाता है रिस्क, है ना। अब ये रिस्क क्या आ जाता है, उस रिस्क को जो है हम इस तरह से देखेंगे कि ये जो बोलते हैं ना high risk high gain, low risk low gain, medium risk medium gain, इसी को ही जो है हम थोड़ा सा दूसरे वे में हम समझेंगे, जिसको हम बोल देंगे large cap stocks, mid cap और small cap, even micro cap. तो ये लार्ज कैप क्या होता है, मिड कैप क्या होता है, और उसमें जो है ना कुछ कुछ कंपनियों को भी जो है हम देखेंगे। इससे हमें ये समझ में आएगा कि जब शेयर बाजार में आ, लोग बोलते हैं ना कि इसमें ज़्यादा रिस्क है, इसमें कम रिस्क है, तो वो क्या कारण है जिसके कारण जो है ना वो सब ऐसा बोलते हैं कि रिस्क ज़्यादा है। और ये जो मार्केट कैप, ये मार्केट कैप का जो है एक मतलब मतलब क्या होता है कि इसको हम किस नज़रिए से देखना है। तो मार्केट कैप को जो है अगले वीडियो में हम समझेंगे। दो तीन वीडियो मेरे ख्याल से मैं ये एक तो मार्केट कैप हो जाएगा, उसके बाद में जो है एक दो वीडियो और थोड़ा शेयर बाजार के बारे में, और उसके बाद में फिर हम सीधा वापस आ जाएंगे म्यूचुअल फंड के लिए। तो दोस्तों अ, मेरे ख्याल से अ, इस वीडियो में इतना जानकारी ठीक है। अगले वीडियो में हम मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे। और अगेन मैं बोल रहा हूँ कि यह वीडियो बहुत ही सामान्य तरीके से मैं बता रहा हूँ, ज़्यादा टेक्निकल टर्म यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ताकि जो है महिलाओं को और उन लोगों को जो शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड के लिए नए हैं उनको फ़ायदा हो सके। और रही बात, कई लोग हैं जिनको लगता है कि वो ऑलरेडी ये सबको जानते हैं, तो बिल्कुल मेरे इन वीडियो को आप छोड़ सकते हैं। और अगेन ये सब जो जानकारी मैं दे रहा हूँ आपको सिर्फ समझाने के पर्पज़ से है, मेरा कोई ऐसा उद्देश्य नहीं है कि आप एक you know कहीं पे इन्वेस्ट रीइन्वेस्ट करें, कोई एक पर्टिकुलर स्टॉक्स को खरीदें। ये पूरा सीरीज जो है आपके नॉलेज को बढ़ाने के लिए है। और एट द एंड जब सीरीज खत्म हो तो ये समझना है कि आप उतने कॉन्फिडेंट हो जाते हो कि आप अपने से शेयर बाजार के बारे में या म्यूचुअल फंड के बारे में जब कोई बात करता है तो आप उनको प्रॉपर, उनके साथ प्रॉपर डिस्कशन कर सको। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।